अगर आप एक android यूजर हो ना तो फायर एक्सटेंशन रेडी कर लो, क्योंकि ये 10 नए घातक Android Launchers देख के ना किसी भी आईफोन यूजर की गारंटीड जल के राख हो जाएगी। और इस जले पे नमक छिड़कने के लिए बोनस में कुछ सीक्रेट android customization tools भी हैं, so you can customize your Android like a legit pro. Internet पे आपने लोगों के unique homescreen setups देख के ना वो सेम सेटअप अपने डिवाइस में अचीव करने के लिए कई सारे ट्यूटोरियल्स एंड videos देखे होंगे, राइट? बट एक चीज सच बताओ, वो सेम सेटअप अपने डिवाइस में अचीव करना कितना टाइम कंज्यूमिंग एंड सरदर्द भरा काम है ना। पैसे देकर विजेट पैक्स खरीदो, सेम आइकन ढूंढो, वॉलपेपर लगाओ, बैकअप फाइल अप्लाई करो, ये एडजस्टमेंट करो, वो कस्टमाइजेशन करो। किसी भी नॉर्मल android यूजर के लिए ना इससे मुश्किल काम और कुछ नहीं है।
मैं तो थक गई भैया।
और इतनी सारी भेजामारी करने के बाद भी जब वो डिजायर्ड रिजल्ट नहीं मिलता ना, तो फिर वो थक हार के वापस अपने पुराने बोरिंग होम स्क्रीन सेटअप पे ही चले आते हैं। मॉडर्न थीम लॉन्चर ना इस प्रॉब्लम का सबसे यूनिक एंड इजी सोल्यूशन है। इसके अंदर आपको कई सारे unique Android home screen setups के प्रीसेट्स मिलते हैं, जिन्हें आप वन क्लिक में अप्लाई करके अपने होम स्क्रीन को बिल्कुल एलिगेंट एंड यूनिक बना सकते हो। आइकन्स, विजेट्स, वॉलपेपर या फिर किसी भी तरह की कोई भी बैकअप फाइल डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है। बस जो सेटअप आपको पसंद आए उसे सिलेक्ट कर लो और आपके होम स्क्रीन पे वो सेटअप बिल्कुल फ्री में अप्लाई हो जाएगा। एक से बढ़कर एक होम स्क्रीन सेटअप है। मैं पहली बार देख के सच बताऊं पूरी तरह से बौखला गया था, कौन सा छोड़कर कौन सा सेटअप अप्लाई करूं। और तो और आप किसी भी सेटअप को अप्लाई करके फिर उसे फर्दर अपने तरीके से और आगे मॉडिफाई भी कर सकते हो। अगर आपको अपने होम स्क्रीन को बिल्कुल प्रो लेवल पे फ्री में कस्टमाइज करना है, फिर चाहे आप बिगिनर हो या फिर एक एडवांस यूजर, इससे दिमाग फाड़ ऐप आपको और कहीं नहीं मिलेगी। यूज करके देख लो। EDX UI आपके फोन में ना एक फ्यूचरिस्टिक हैकिंग इंटरफेस क्रिएट कर देगा, जिसे आप लॉन्चर फॉर्म में इंटरेक्ट कर सकते हो। डिजाइन एंड ग्राफिक्स एलिमेंट ना पूरी तरह से एक हैकिंग प्रोटोकॉल को रिप्रेजेंट करता है। कुछ भी टाइप करोगे तो ऐसा लगेगा कि जैसे कोई हैकिंग कमांड चल रही है। ये सारे visual elements and popup screen के साथ ना साउंड इफेक्ट भी बिल्कुल कड़क है। कोई भी ऐप आप यहाँ से डायरेक्ट कीबोर्ड पे सीधे टाइप करके लॉन्च कर सकते हो। अपने डिवाइस की फाइल्स को इस हैकिंग विंडो में एक्सेस कर सकते हो। अगर इस लॉन्चर को अप्लाई करके किसी के सामने अपना फोन चलाने लग गए ना, तो सामने वाले की डेफिनेटली फटके चार हो जाएगी। थीम्स वाले सेक्शन में कई डिफरेंट टाइप्स की हैकिंग थीम्स अवेलेबल है। कॉन्फ़िगरेशन में इस थीम के हर एक एलिमेंट को अपने हिसाब से कस्टमाइज भी कर सकते हो। वैसे हैकर लॉन्चर की तरह ना इसमें इतनी सारी एड्स तो नहीं आती, बट अगर आपको अपने android में चाहे वो कोई ऐप हो, वेबसाइट हो या फिर ओवरऑल अपने android यूआई को एड फ्री बनाना है बिल्कुल फ्री में, तो लास्ट वीडियो में मैंने जो आप लोगों को एक ऐप बताई थी ना ब्लॉक, इस ऐप को इंस्टॉल कर लेना। It's a powerful ad blocker जो कि फ्री में आपके android से सारी एड्स को ब्लॉक कर देगा। वैसे मेरी उस लास्ट वीडियो में ना मैंने और भी काफी सारी घातक Android Apps एंड ट्रिक्स बता रखी है जो कि आप बिलीव ही नहीं करोगे कि एग्जिस्ट करती है। इनकेस अगर आपने वो वीडियो मिस कर दिया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। इस वीडियो को देखने के बाद ना वो वीडियो भी जरूर जाके चेकआउट करना। सेम बिरादरी का ना एक और लॉन्चर है नियो लॉन्चर। ये भी बिल्कुल मॉडर्न साइबर स्टाइल लॉन्चर है जो कि आपके android को ना एक थ्रिलिंग साईफाई यूआई डिवाइस में चेंज कर देगा। इस लॉन्चर की खास बात लगी मुझे इसकी परफॉर्मेंस, जो कि इतने फ्यूचरिस्टिक यूआई के साथ यूजेबिलिटी के मामले में काफी straight forward and light weight है। This launcher is also highly customizable, जहां आप इसके मेजॉरिटी एस्पेक्ट्स को कस्टमाइज कर सकते हो। ये जो आइकन पैक मैं इस लॉन्चर के साथ यूज कर रहा हूं इसका नाम है U X L E D free. And सच बताऊं ना तो जब आप ये लॉन्चर यूज करोगे ना तो आपको ऐसा लगेगा जैसे आप किसी हाईटेक सिस्टम से इंटरेक्ट कर रहे हो, which feels absolutely cool.
Next up in this list is the Alpha Hybrid Launcher. This launcher will bring your favorite stuff on the home screen in circular look. App drawer भी इसी सर्कुलर स्टाइल में काफी कूल लगता है। आयरन मैन के जार्विस की तरह ना इसका अपना एआई असिस्टेंट भी है जिससे आप कई सारे काम करवा सकते हो। सिर्फ यही नहीं, इसके और भी कई डिफरेंट टूल्स हैं, जैसे ये डायलर हो गया, इनबिल्ट रैम बूस्टर है, news app, music player. DIY theme option में आपको कई डिफरेंट प्री मेड थीम्स मिल जाएंगी। ये लॉन्चर काफी सिंपल बट क्लासी है और इसके amazing customizations will make your Android look class apart. अगर आपको पुराने लूमिया फोन्स का मेट्रो स्टाइल विंडोज फोन वाला इंटरफेस पसंद था ना, तो स्क्वायर होम आपके android को पूरी तरह से उसी इंटरफेस में चेंज कर देगा। This launcher is highly customizable and super interesting to use. आप इसमें बिल्कुल विंडोज फोन की तरह ही लाइव टाइल्स ऐड कर सकते हो। किसी भी टाइल का स्टाइल, उसका साइज या फिर कलर वगैरह चेंज करके उसमें सिंगल टैप या फिर डबल टैप एक्शंस ऐड करके उसे पूरी तरह से अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो। आप इसमें इस तरह के कस्टम क्यूब्स वाले टाइल्स बनाकर टाइल ग्रुप्स भी ऐड कर सकते हो। अपने android में इस विंडोज फोन एक्सपीरियंस को एक स्टेप और आगे ले जाने के लिए आप इस लॉन्चर को Windows 11 style control center and Windows phone lock screen के साथ कंबाइन करके अल्टीमेट विंडोज फोन एक्सपीरियंस कर सकते हो। आगे बढ़ने से पहले ना एक काफी इंपॉर्टेंट चीज बताता हूँ। ये जो आप मेरी अभी फोटोज एंड videos देख रहे हो ना, ये मेरी कॉलेज टाइम की यादें थी जो कि गलती से बहुत साल पहले ना मेरे फोन से डिलीट हो गई थी। बट आप लोग सुन के शॉक हो जाओगे, इतने टाइम हो जाने के बाद भी ना मैंने इन डिलीटेड फाइल्स को बहुत ही ईजिली वापस रिकवर कर लिया है। अगर आपने भी गलती से कोई फोटो, वीडियो या फिर कोई इंपॉर्टेंट फाइल डिलीट कर दी है तो टेंशन मत लो, क्योंकि वंडरशेयर Recoverit से ना आप उन डिलीटेड फाइल्स को बहुत ही ईजिली रिकवर कर सकते हो। ये सॉफ्टवेयर मैक एंड विंडोज दोनों ही प्लेटफॉर्म्स के लिए अवेलेबल है एंड रिसेंटली इसका एक मेजर अपडेट रिलीज हुआ है, जिसके बाद से ना इसमें काफी यूनिक नए फीचर्स ऐड हुए हैं। इस टूल में जाके ना आपको बस वो स्टोरेज डिवाइस सेलेक्ट कर लेना है जहां से आपकी फाइल्स डिलीट हुई है। जैसे मेरे कैमरे की इस मेमोरी कार्ड से ना कुछ फोटोज एंड videos डिलीट हो गई थी, तो उन्हें जरा रिकवर करने की कोशिश करते हैं। जैसे आप स्टोरेज डिवाइस को सिलेक्ट करोगे ना, ये ऑटोमेटिकली उन डिलीटेड फाइल्स को स्कैन करना स्टार्ट कर देगा। अब जो क्विक स्कैन है ना, ये थोड़ा सा फास्ट प्रोसेस है जिसमें ये जल्दी जल्दी ना ऊपर ऊपर से स्कैन कर देता है। डीप स्कैन करोगे ना तो थोड़ा सा टाइम ज्यादा लगेगा, बट ये पुरानी से पुराने डिलीटेड फाइल्स को भी स्कैन करके ढूंढ देगा। इनहेंस रिकवरी के ऑप्शन में जाके ना आप स्पेसिफिक वीडियो फॉर्मेट को सिलेक्ट करके डीप स्कैनिंग कर सकते हो। एज you can see, ये सारी फाइल्स इसने स्कैन करके ढूंढ ली है। अब मैं चाहूं तो यहां से ना इन फाइल्स को लाइव प्रीव्यू करके भी देख सकता हूं। अब जो जो फाइल्स मुझे रिकवर करनी है ना, उन्हें सिलेक्ट करके बस रिकवर पे क्लिक कर लेना है एंड ये जो सारी फाइल्स है ये मैंने रिकवर कर ली है। It's that easy. सिर्फ डिलीटेड फाइल्स ही नहीं, इस टूल से ना आप करप्टेड videos को रिपेयर भी कर सकते हो। और तो और कभी अगर आपका कंप्यूटर क्रैश या फिर खराब हो जाए या फिर आपके नेस या फिर लाइनक्स सिस्टम में से डेटा लॉस हो जाए ना, तो उससे भी ना ये आपके डेटा को रेस्क्यू कर सकता है। It's an all in one data recovery tool जिसे आप फ्री में ट्राई करके देख सकते हो। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, डेफिनेटली चेकआउट करो। अगर आप अपने android में एक advance and immersive hacking home screen setup achieve करना चाहते हो तो ये साइबरपंक सेटअप करके देखो। I can bet you will love it. ये सेटअप हाईली इंटरेक्टिव है, आप इसमें इस तरह फेक हैकिंग सिस्टम को ट्रिगर कर सकते हो। इन लाइव हैकिंग एलिमेंट्स को देख के ना किसी को भी लगेगा जैसे आप किसी हैकिंग प्रोटोकॉल को रन कर रहे हो। ये वैसे कोई लॉन्चर नहीं है, ये के एल डब्ल्यू पी थीम है जिसका नाम है नेट रनर। प्ले स्टोर पे ये थीम वन फिफ्टी रुपीज की है, पर मेरे Telegram से आप इसे फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। इस थीम को अप्लाई करने के लिए ना आपको K L W P pro and Nova launcher seven ये दो ऐप्स चाहिए होंगे। ये सारे ऐप्स मैं Telegram पे दे दूंगा, वहां से आप इन्हें डाउनलोड कर लेना। अब जरा क्विकली मैं इसका सेटअप समझा देता हूं। तो सबसे पहले तो आपको नोवा लॉन्चर इंस्टॉल करके ना इसका जो होम स्क्रीन है इसे बिल्कुल साफ कर देना है, मतलब ये सारे आइकन्स वगैरह हटा दो और ये जो नीचे डॉक सर्च वाला बार है ना, इसे भी आपको हटा देना है। फिर बस आपको के में जाके ना इस थीम को सिलेक्ट कर लेना है और बस इसे अप्लाई कर दो और आपका सेटअप हो गया रेडी। बस किसी साइबर सिक्योरिटी ऑफिस के आगे जाके ना इस सेटअप को फ्लेक्स मत करना, वरना बेफिजूल में आपके ढोल बज जाएंगे। वैसे अगर अभी तक आपको ये वीडियो पसंद आ रही है ना तो एक लाइक जरूर कर देना। अगर अभी तक पसंद आ रही हो तभी करना, अदरवाइज आगे देखो वीडियो। जिस भी पॉइंट पे आपको लगे ना कि ये वीडियो आपका एक लाइक डिजर्व करती है तब कर देना। और हाँ, अगर आप इस चैनल पर नए हो ना या फिर पहले भी आपने मेरी videos देखी है बट अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सही बता रहा हूँ यही सबसे अच्छा मौका है इस चैनल को सब्सक्राइब करने का, क्योंकि हमारे फ्यूचर के जो प्रोजेक्ट्स है ना वो इससे भी ज्यादा घातक होने वाले हैं, जो कि आप लोगों को बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहिए। सब्सक्राइब करने के बाद ना नोटिफिकेशन भी इनेबल कर देना। वैसे मैं बहुत कम videos डाल रहा था, बिना नोटिफिकेशन के लोगों को पता भी नहीं चलता कब वीडियो आई। नोटिफिकेशन को यार ऑल पे जरूर सेट कर देना, ये मेरे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, प्लीज अभी कर दो। I know आप लोग इतनी आसानी से तो कमेंट करोगे नहीं, बट इस वीडियो के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आपके जो भी थॉट्स, ओपिनियंस या फिर क्वेश्चन, सजेशन कुछ भी हो, कमेंट करके मुझे जरूर बताना। मैं हर एक कमेंट पढ़ता हूँ एंड मैं उन कमेंट्स का रिप्लाई करने की भी कोशिश करता हूँ, तो मेक श्योर कि आप एक कमेंट जरूर छोड़ के जाओ। Next up we have Ratio by Block, और ये सिर्फ एक लॉन्चर नहीं है, it's a completely redesigned Android user experience जो कि पूरी तरह से प्रोडक्टिविटी एंड मिनिमलिज्म पे फोकस करता है। और कुछ ऐसे यूनिक फीचर्स है ना इसमें जिसकी वजह से प्रोडक्टिविटी के मामले में hands down this is the best Android launcher system जिसे मैं अभी तक यूज करते आ रहा हूं। रेशियो का मेन एम है आपके फोन को लेस डिस्ट्रैक्टिंग बनाना, जिससे आप अपनी प्रोडक्टिविटी पे फोकस करो और अपने फोन को सिर्फ तभी यूज करो जब आपको उसकी जरूरत पड़े। रेशियो के तीन मेन एस्पेक्ट्स हैं, tiles, root and conversation. Now let me explain, मजा आएगा। तो टाइल्स वाले सेक्शन में इस तरह के ड्रॉर्स हैं। ये ड्रॉर्स आप कैटेगरी के अकॉर्डिंग या फिर अपना कस्टम ड्रॉर भी ऐड कर सकते हो। इस ड्रॉर के अंदर होंगे आपके कैटेगराइज्ड ऐप्स। किसी भी ड्रॉर पे सिंगल टैप करके उसे एक्सटेंड कर सकते हो या फिर इस तरह से स्वाइप डाउन एंड होल्ड करने से सारे ड्रॉर्स एक्सटेंड हो जाएंगे। इस ड्रॉर के अंदर जो भी ऐप है किसी पे भी टैप एंड होल्ड करके आप उसका एक यूसेज गोल सेट कर सकते हो, यानी कि you can set your daily limit for that app. अगर आप किसी ऐप के डैशबोर्ड में जाओगे ना तो यहाँ से आपको उसका यूसेज टाइम एंड बाकी सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। You can change the icon from here या फिर उस ऐप के लिए डिफरेंट हाईलाइट्स या फिर इस तरह का मार्कर ऐड कर सकते हो। आप उस ऐप के टाइल्स को इस तरह एक्सपेंड भी कर सकते हो। किसी भी ऐप के लिए लॉक लगा सकते हो जिससे बिना फिंगरप्रिंट या फिर पासवर्ड के वो ऐप लॉन्च नहीं होगा। सिमिलरली आप इंडिविजुअल ऐप के लिए ना इस तरह का मोनोक्रोम कलर ऑप्शन को इनेबल कर सकते हो। जैसे अगर कोई distracting app for example Twitter open करूंगा ना तो पूरा इंटरफेस इस तरह का मोनोक्रोम हो जाएगा, कीपिंग मी रिमाइंडेड कि ये ऐप मुझे ज्यादा देर तक यूज नहीं करना है। You can change between different modes like light mode, sun mode या फिर फोकस मोड। कन्वर्सेशंस में क्या है ना, ये आपके जितने भी मैसेजिंग ऐप्स है like WhatsApp, Instagram, Telegram, Twitter, Facebook और भी जितने भी ऐप्स हैं, इन सभी को ना ये एक ही साथ मर्ज करके उसे एक स्क्रीन पे शो कर देगा। जैसे मुझे व्हाट्सएप या फिर इंस्टाग्राम पे किसी ने मैसेज किया तो वो यहाँ डायरेक्टली आ जाएगा, मैसेज के आगे उस ऐप का आइकन बना मिलेगा। यहाँ से मैं डायरेक्टली उस मैसेज का रिप्लाई कर सकता हूँ, मुझे वो इंडिविजुअल ऐप खोलने की जरूरत नहीं है। नॉर्मली जैसे किसी भी मैसेजिंग ऐप में होता है ना, मैं किसी भी कन्वर्सेशन को यहाँ पिन, आर्काइव या फिर म्यूट भी कर सकता हूँ। You can add tag to a conversation, यहाँ पे सर्च का भी ऑप्शन है। ऑल्सो आप इसके लिए बायोमेट्रिक लॉक भी इनेबल कर सकते हो। Now comes to the root, यहाँ पे आप डिफरेंट विजेट्स ऐड कर सकते हो जो कि एक कंप्लीट इंटरेक्टिव कार्ड फॉर्म में एक्ट करेगा। रेशियो के अपने खुद के विजेट्स भी हैं। इस सर्च ऑप्शन से आप कुछ भी सर्च कर सकते हो। रेशियो का अपना एक पावरफुल यूनिवर्सल सर्च इंजन भी है नीवा, जिसे चेंज करके आप अपने पसंद का कोई भी सर्च इंजन यहां से चूज कर सकते हो। ये तो बस एक ओवरव्यू था, और भी कई सारे यूजफुल टूल्स हैं इस ऐप के जिसे मैंने इस वीडियो में डिटेल में बहुत पहले कवर कर रखा है। If you want to know more about Ratio then check out this video, link will be in the description.
केवी सिट्सो एक ओपन सोर्स लॉन्चर है जो कि आपको प्ले स्टोर पे नहीं मिलेगा और ये बाकी के थर्ड पार्टी लॉन्चर्स की तरह ना एओएसपी पे बेस्ड नहीं है। इस लॉन्चर का मेन हाईलाइट है इसका ग्लोबल सर्च फीचर, जिससे ना ही सिर्फ अपने डिवाइस के apps, contacts and calendar events को बल्कि पूरे वेब फीचर को सर्च कर सकते हो, लाइक योर विकीपीडिया और योर नेक्स्ट क्लाउड इंस्टेंस। इस लॉन्चर में आपको सिर्फ ये एक स्क्रीन मिलेगी जहां से स्वाइप अप करने पे सारे विजेट शो करेगा। आप इसमें अपना कोई भी नया विजेट ऐड या फिर एडिट करके इसे कस्टमाइज कर सकते हो। होम स्क्रीन से स्वाइप डाउन करके अपने फेवरेट पिन्ड ऐप्स या फिर फ्रीक्वेंटली यूज्ड ऐप्स को एक्सेस कर पाओगे। अगर आपको अपने डिवाइस में कोई भी डॉक्यूमेंट या फिर किसी भी तरह की कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए, इसमें सर्च करो, आपको मिल जाएगी। ये लॉन्चर आपके होम स्क्रीन को clutter free and user experience को रिस्पॉन्सिव बना देगा। ये वाला लॉन्चर ना आपके android यूआई को पूरी तरह से लेटेस्ट आईफोन के आईओएस डिवाइस में चेंज कर देगा। डिटेलिंग का तो क्या ही कहना, मतलब फॉन्ट्स, लाइव आइकन्स, एनिमेशन से लेकर control center, app library, iOS style widgets, सब मिलाकर ना ये बेस्ट आईओएस स्टाइल लॉन्चर है जिससे आप किसी भी android में अप्लाई कर सकते हो और आपका फोन पूरा मक्खन की तरह चलेगा। अगर आपने कभी भी अपने android डिवाइस में कोई आईओएस थीम या फिर लॉन्चर ट्राई किया है या फिर अपने android को आईओएस में बदलने की कोशिश की है ना, तो इस आईओएस 16 पोर्ट को एक बार सेटअप करके देखो, आपको खुद पता चल जाएगा कि ये कितना ज्यादा सुप्रीम एंड ऑथेंटिक लगता है। आईओएस 16 के इस पोर्ट को ना आप एक्सक्लूसिवली मेरे Telegram चैनल से फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। ऐसे एक्सक्लूसिव ऐप्स मैं रेगुलरली अपने Telegram चैनल पे देता रहता हूँ एंड मेरे Telegram चैनल की लिंक ना आपको मेरे Instagram के बायो में मिल जाएगी। मेरे Instagram की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, सबसे पहले जाके मुझे Instagram पे फॉलो कर लेना, वहां पे भी मैं काफी घातक रील्स पोस्ट करते रहता हूँ। एंड मेरे Instagram के बायो में ना आपको मेरे Telegram चैनल की लिंक मिल जाएगी, उस पर क्लिक करके आप मुझे मेरे Telegram चैनल पे भी ज्वाइन कर सकते हो। याद से ना Instagram एंड Telegram तो जरूर ज्वाइन कर लेना, ऐसे ऐप्स आपको और कहीं नहीं मिलेंगे। वैसे ये जो डायनामिक लॉक स्क्रीन आप देख रहे हो इस बैकग्राउंड इफेक्ट के साथ, जिसमें ये क्लॉक किसी भी सब्जेक्ट के बैकग्राउंड में दिखती है, इसके लिए मैंने अलग से dynamic lock screen app install कर रखा है, जिसमें आप पूरी तरह से अपने custom iOS 16 style dynamic lock screen बना सकते हो with this background effect. Flow launcher भी एक काफी unique and useful minimal type का प्रोडक्टिविटी फोकस्ड लॉन्चर है। डिजाइन एलिमेंट्स में कुछ भी फैंसी या फिर डिस्ट्रैक्टिंग एलिमेंट नहीं है and you can actually say it's little inspired by the Ratio launcher. Flow launcher को ना आप उसके एक सटल सब्स्टिट्यूट के तौर पे ले सकते हो। मेन होम में आपको इस तरह स्क्रीन टाइम के साथ आपके फेवरेट ऐप्स मिलेंगे। अगर आप लेफ्ट स्वाइप करके माई फीड चेक करोगे तो यहाँ आपको असली काम की चीजें मिलेगी जो कि है विजेट्स। यहाँ आप डिफरेंट ऐप विजेट्स या फ्लो के अपने विजेट्स को अप्लाई कर सकते हो। As it's a productivity focused launcher, still ये किसी भी एंगल से ना बोरिंग नहीं लगता, उल्टा मुझे ये काफी यूजफुल लगा। ऐसा नहीं है कि मिनिमल चाहिए तो कुछ भी इंटरेस्टिंग ना लगे। There is a focus mode जिसे इनेबल करके आप सिर्फ अपने फेवरेट ऐप्स को एक्सेस कर सकते हो जब तक ये फोकस मोड का टाइम फ्रेम फिनिश ना हो। Again the idea here is to keep you productive and less distracted by your phone. I hope in launchers को यूज करके ना आपको बहुत ज्यादा मजा आने वाला है। That was pretty much it for this video guys. I really hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना एंड अगर चैनल पर नए हो ना तो सब्सक्राइब करके पास में जो बेल नोटिफिकेशन का आइकन है उसे ऑल पे सेट कर देना। Instagram एंड Telegram इन दोनों जगह पे भी फॉलो कर लेना। Thanks again for watching this video guys. I will catch you in my next video. Till then take care, bye bye, peace.